राकेश एक नौजवान लड़का था जो शहर के अच्छे कॉलेज में पढ़ाई करता था। राकेश की जिंदगी का सबसे महत्वपूर्ण तत्व था उसका स्मार्टफोन। राकेश के हाथों में दिन रात फोन रहता था, जैसे कि वो फोन उसका अंग हो। राकेश अक्सर रील्स देखता, पॉर्न क्लिप्स देखता और सोशल मीडिया को बार बार चेक करता रहता था। उसकी दिनचर्या और रात का अधिकतम समय फोन चलाने में जाता था। इसी कारण राकेश आलस और काम वासना के दलदल में फंसता जा रहा था। राकेश का ध्यान उसकी पढ़ाई से हट गया था। उसके सपने और लक्ष्य को लगभग वो भूल गया था। उसने अपनी लक्ष्यों की ओर से मुंह मोड़ लिया और काम वासना की धार में डूबता चला गया। राकेश का जीवन बदलता चला गया, लेकिन राकेश को यह नहीं पता था कि वह किसी अदृश्य जाल में फंस गया है। उसके साथ चैटिंग करने वाली लड़कियों से भी वह वास्तविक जीवन में दूर था। सिर्फ काल्पनिक बातें, काल्पनिक सपने और अधिक काम वासना आने पर हस्तमैथुन, ये सब उसकी दिनचर्या में हो गया था। पर राकेश ये भूल गया था कि घर से दूर रहने का खर्चा और उसके कॉलेज की फीस उसके पापा कितनी मुश्किल से उसको दे रहे थे। घर से आने वाली कोचिंग फीस को भी राकेश अपनी गलत आदतों में खर्च कर देता था। धीरे धीरे समय निकलता गया और राकेश उस दलदल में और फंसता गया। कॉलेज खत्म हुआ, पर राकेश के पास कोई अच्छी नौकरी नहीं थी जिससे वो अपने घर वालों की हेल्प कर सके। राकेश ने काफी सरकारी नौकरी के लिए कोशिश की, पर उसका मन उसके कंट्रोल में नहीं था, इसलिए वो किसी एग्जाम को पास नहीं कर पाया। प्राइवेट जॉब के लिए भी काफी कोशिश की, पर वो सैलरी नहीं मिल पाई जिससे वो अपना खर्चा निकाल सके। वो काफी डिप्रेशन में आ चुका था और उसको हेल्थ से जुड़ी हुई काफी समस्या हो गई थी, जिसे वो किसी के सामने खुलकर नहीं बोल पाता। उसको अब शादी के नाम से तक डर लगने लगा था। वो अपने जीवन से हार चुका था। अब राकेश को लगने लगा था कि उसने कैसे उसका गोल्डन टाइम गलत आदतों में आकर खत्म किया और कैसे काम वासना के दलदल में आकर उसने अपनी जवानी भी खत्म कर दी। ये कहानी एक राकेश की नहीं, लाखों नौजवानों की है जो जवानी में गलत आदतों की वजह से अपनी लाइफ बर्बाद कर देते हैं। 15 से 25 साल का समय हर लड़के के लिए बहुत गोल्डन समय होता है। इस एज में हर लड़का अपनी किस्मत को लिख रहा होता है, पर आधुनिक समय में स्मार्टफोन की वजह से आज का युवा बहुत डिस्टर्ब हो चुका है। सोशल साइट पर उसको भरपूर नॉन वेज सामग्री मिल रही है और वो देखते देखते वो वीर्य नाश करना शुरू कर देता है। उस पल भर के मजे के लिए वो नहीं जानते कि वो अपनी लाइफ का कितना बड़ा नुकसान कर रहे हैं। आप खुद दिमाग लगाओ कि आज से 5-10 साल पहले इतनी यौन शक्ति की दवाई मार्केट में थी क्या? हाल ही के एक सर्वे में भारत में 10 पुरुषों में से 6 पुरुषों को यौन रोग और शारीरिक कमजोरी की समस्या है। अगर आपको भी ऐसा लगता है कि ये गलतियां आपसे आपकी जवानी में हुई तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। अब मैं आपको एक प्रॉपर रूटीन बताने वाला हूं जिससे आप अपनी खोई हुई ताकत वापस पा सकते हो।
सही रूटीन और डाइट के माध्यम से खोई हुई ताकत को वापस लाया जा सकता है। हस्तमैथुन और गलत संगत से कमजोरी का सामना करना एक आम समस्या है, लेकिन इसका समाधान संभव है। सुबह के समय की बात करें तो प्राचीन संस्कृति के नियमों के अनुसार जो इंसान मुनि स्नान करता है उसके घर में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। ऐसे इंसान को कभी कोई रोग नहीं होता। उसकी बल, बुद्धि और चेतना का स्तर दिन पर दिन बढ़ता जाता है। सुबह चार से पांच बजे तक के समय में किए गए स्नान यानी नहाने को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस स्नान को मुनि स्नान नाम कहा गया है क्योंकि इस समय ऋषि मुनि स्नान करके साधना करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त का समय अमृत का होता है जो इस टाइम तक उठ जाता है। उनके शरीर में अमृत की धारा बहती है। ऐसा इंसान वीर्य बढ़ाने में भी ज्यादा सफल होता है क्योंकि ब्रह्म मुहूर्त में उठने से नाइट फॉल की समस्या भी नहीं होती। brahmacharya की रक्षा करते हुए अगर आपने मुनि स्नान करना शुरू कर दिया तो शरीर का आलस जड़ से खत्म हो जाएगा, सोचने की पावर बढ़ जाएगी। पढ़ाई में मन लगना पहले से बहुत ज्यादा आसान होगा। मन से मजबूत होते जाओगे और मन में निगेटिव विचार आना बहुत कम हो जाएगा। सुबह जल्दी उठकर ठंडे पानी से नहाने से चेहरा सुंदर बनेगा और बालों में चमक देखने को मिलती है। जिन लड़कों को अपने टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ाना है वह सुबह जल्दी उठकर नहाना शुरू कर दें। यह वीर्यवान दिनचर्या का एक अहम हिस्सा है। जो मेरे भाई वर्कआउट करते हैं उनको तेजी से रिकवरी जल्दी देखने को मिलेगी। जिनका स्वभाव बहुत चिड़चिड़ा रहता है, तनाव से अगर परेशान है और अपनी ऊर्जा की भरपाई करना चाहते हैं तो 45 दिनों के लिए brahmacharya रक्षा और मुनि स्नान करके देखना बहुत फायदे में रहोगे। मैं जानता हूं कुछ लोगों को ऐसा करना मुश्किल लगेगा, लेकिन इसी मुश्किल को पार करके तो आदमी वीर्यवान और तेजस्वी बनता है। आप चाहे किसी भी धर्म का पालन करते हो, लेकिन अगर आप brahmacharya का पालन करना चाहते हो तो आपको बस अपने मन को साफ रखने की जरूरत है। जब वासना हम पर हावी हो जाती है तो फिर भले ही आप पूजा करें या इबादत करें तो भी हमारा मन अश्लीलता के बारे में सोचता रहता है। हर वो इंसान जो हस्तमैथुन और पोर्न की लत से आजाद होना चाहता है उसे आधा घंटा अकेले बैठकर अपने विचारों को ध्यान से समझना चाहिए और अश्लील विचारों को त्याग देना चाहिए। ये अश्लील विचार हमें पोर्न की तरफ ले जाते हैं, फिर पोर्न हस्तमैथुन की तरफ, और हस्तमैथुन हमें आत्मग्लानि की तरफ ले जाता है, जिस कारण हमारा पूरा दिन बर्बाद हो जाता है। अगर आप ऐसा घिसा-पिटा जीवन नहीं जीना चाहते तो सबसे पहले अपने मन को साफ करो, अच्छी किताबें पढ़ो, अच्छे लोगों के साथ रहो, क्योंकि जिन लोगों के साथ आप रहते हो वैसा ही आपका जीवन बनने लगता है। अच्छा भोजन लो, जंक फूड मत खाओ, किसी भी प्रकार का नशा ना करो और रोजाना व्यायाम करो। देखते सबसे जरूरी बात, शाम का खाना आप सात बजे से पहले पहले ही कर ले। देखते ही देखते आपका शरीर फिर से अच्छा हो जाएगा और सारी कमजोरी दूर हो जाएगी।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय श्री राम।